अगर आप एक स्टूडेंट हैं और कर रहे हैं गवर्नमेंट जॉब की तैयारी तो आज का ये वीडियो देख सकते हैं। भारत के सभी विद्यार्थियों के लिए एक और नई अपडेट है। अगर आप एक, आपके पास क्वालिफिकेशन है और क्वालिफिकेशन के साथ आप एक तैयारी कर रहे हैं कंटिन्यू, तो आज बिजली विभाग में कर पाएंगे एक नई नौकरी। आज हो चुकी है ट्वेंटी मई और ट्वेंटी मई की एक नई भर्ती आई हुई है जिसके ऊपर मैं बात आप लोगों से करूंगा। इसमें यूपी राज्य से निकली हुई Vacancy है और लेकिन आवेदन सभी विद्यार्थी इसमें कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस Vacancy को। शुरू करने से पहले मैं दो लाइनें कहूंगा। अगर जो भी विद्यार्थी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहा है या फिर नए भी स्टूडेंट हैं तो आपको हर एक अपडेट के बारे में, चाहे भले वो प्राइवेट हो या भले गवर्नमेंट हो या फिर किसी योजना के बारे में हो या फिर एडमिट कार्ड या फिर सिलेबस या एग्जाम, जो भी आपको डिटेल्स लेनी है तो आप हमारे चैनल को कर सकते हैं सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को ऑल कर लीजिएगा ताकि जो भी होगी अपडेट आप लोगों को मिलेगी। तो आज अपन बात कर रहे हैं यूपी राज्य विद्युत उत्पाद निगम लिमिटेड के अंदर ऑनलाइन एप्लीकेशन होगा, सरकारी नौकरी है, महिला हो या फिर पुरुष हो या फिर विकलांग हो या दिव्यविकलांग हो, सबके लिए यहाँ पे पोस्ट होगी। इसमें जनरल हो, एसटी हो, ओबीसी हो, ज-, सारी कैटेगरी को यहाँ पे इनवाइट किया गया है। एक और अच्छी भर्ती है, चौंतीस हज़ार या फिर चालीस हज़ार या फिर पच्चीस हज़ार तक अधिकतम सैलरी आप लोगों को मिलेगी। तो चलिए आज की इस अपडेट को विज्ञापन के तहत आप लोगों को जानकारी लेनी होगी। देखिएगा, अगर आप लोग इसकी पूरी अपडेट लेते हैं तो इसके ऑफिशियली विज्ञापन पे जाना होगा, नहीं तो आप लोग इसकी जानकारी नहीं ले पाएंगे। ये देखिएगा, यहाँ पे मैं विज्ञापन की बात करूँ, यहाँ पे एक पॉइंट मैं क्लियर कर देता हूँ। कई विद्यार्थियों के मन में डाउट होगा कि हम हैं मध्य प्रदेश के, यूपी के, यूपी में क्या हम नौकरी कर सकते हैं, क्या हम राजस्थान के हैं, हरियाणा के हैं, क्या हम यूपी में नौकरी कर सकते हैं? तो इन सारे सवालों के जवाब मैं दूं एक लाइन में तो आप लोग जरूर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन कुछ कंडीशन होगी इस विज्ञापन के और वो कंडीशन इसमें क्लियर करनी होगी विज्ञापन के तहत, इसलिए थोड़ा वेट कीजिएगा। देखिएगा, उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पाद निगम लिमिटेड आरक्षित और अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्गों के लिए एक और आर्थिक रूप से कमजोर या अन्य क्षेत्रीय आरक्षित क्षेत्रों में ग्रुप ख के निम्न पदों पे भर्ती निकाली गई है। अ, पदों की भर्ती सीधी माध्यम प्रतियोगिता परीक्षा द्वारा चयनित की जाएगी। निर्धारित योग्य योग्यता के आधार पे भारत का नागरिक या ऑनलाइन, अ, होना जरूरी है या फिर आप लोग ऑनलाइन आवेदन माध्यम से जमा करवा सकते हैं। अन्य किसी प्रकार से आप आवेदन कराने की कोशिश करेंगे तो फॉर्म को अस्वीकार कर दिया जाएगा। यहाँ पे देखिएगा, सबसे पहले पोस्ट पद के बारे में बात करें तो यहाँ पे बात की जाए तो दोस्तों टोटल Vacancy इसमें 125 है और इसमें, अ, यांत्रिक, विद्युत यांत्रिक यानी कि civil, mechanical, mechanical, electrical, electronics, computer science, ये सा-, अ, कंप्यूटर साइंस, ये सारी क्वालिफिकेशन आपके पास होना ज़रूरी है। जैसे बात करें तीन साल का डिप्लोमा मान लीजिए, जैसे कि बात करें बीटेक वाले विद्यार्थी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, यही विद्यार्थी इसमें अप्लाई कर पाएँगे। जर्नल की बात करें, एससी की बात करें, ओबीसी की बात करें, ईडब्ल्यूएस की बात करें तो यहाँ पे अलग-अलग पोस्ट इनकी दे रखी है। देखिएगा अब इसमें उपरोक्त रिक्त पदों के लिए आवश्यकता घटाई जा सकती है, हो सकता है बढ़ाई भी जा सकती है, यानी कि पदों की संख्या 125 है, उन पदों को यहाँ पे बढ़ाया भी जा सकता है या फिर उसे घटाया भी जा सकता है। उपरोक्त पदों पर आरक्षण, जो आरक्षण गवर्नमेंट के जरिए दी जाएगी वो उत्तर प्रदेश राज्य के मूल निवासी है, उन्हीं को अनुमत किया जाएगा। अगर अन्य प्रदेश के अभ्यर्थी इसमें आवेदन करते हैं तो उनको यहाँ पे जनरल कैटेगरी में ही इंक्लूड किया जाएगा। तो यानी कि इस बात से ये क्लियर होता है कि भारत के सभी विद्यार्थी यूपी बिजली विभाग में कर सकते हैं नौकरी, कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। लेकिन यहाँ पे अगर आप जर्न एसटी के हैं तो जर्नल में जाएँगे, अगर आप एससी के हैं तो भी जर्नल में जाएँगे, या फिर ईडब्ल्यूएस के हैं तो भी आपको जर्नल में जाना होगा, क्योंकि ये सुविधा आरक्षण सुविधा यूपी वाले विद्यार्थियों के लिए ही आवेदन या फिर दे रखी है। लेवल देखिएगा, सैलरी का देखिएगा, मैंने चौंतीस हज़ार बताया था लेकिन यहाँ पे छप्पन हज़ार तक आप लोगों को सैलरी मिलेगी। पूरा वीडियो देखिएगा, मैं एक एक पॉइंट के बारे में बात करूँगा, एग्जाम सिलेबस, फॉर्म, सारी डिटेल, तो इसलिए थोड़ा वीडियो लंबा चलने वाला है। यहाँ पे देखिएगा असिस्टेंट इंजीनियरिंग ट्रेनिंग की पहली पोस्ट है जिसमें थॉट नॉलेज होना जरूरी है, बेसिक डिटेल्स वहाँ की हिंदी लैंग्वेज के बारे में, आपकी जो ट्रेड है जिसकी इलेक्ट्रिकल ईसीजी उसके बारे में यहाँ पे जानकारी होना जरूरी है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग हो या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग हो, उनकी यहाँ पे पोस्ट दे रखी है। तो ये थोड़ा क्लियर कर लीजिएगा तभी आप लोग आवेदन कीजिएगा। अब यहाँ पे असिस्टेंट इंजीनियर सिविल इंजीनियरिंग, आगे और बात करें जो आयु सीमा की गणना की जाती है उसके बारे में बात की जाए, या फिर क्वालिफिकेशन की फिर से मैं बात करूँ तो बीटेक तो होएगी, बी डिग्री भी हो जाएगी इसमें अगर आपके पास डिग्री है। एजुकेशन सेल्स नॉट एलिजिबल, या फिर जो भी कैंडिडेट इसमें एप्लीकेशन पूर्ण तरीके से अप्लाई नहीं कर पाएगा उसका फॉर्म रिजेक्ट होगा। संस्था या किसी द्वारा कोई ऐसा नहीं होगा। यूनिवर्सिटी या कॉन्टैक्ट या किसी भी यूनिवर्सिटी से आपने कर रखा है वो भी सर्टिफिकेट आप लोगों को यहाँ पे लगाना होगा। आयु सीमा की बात की जाए तो 18 साल का विद्यार्थी, सॉरी 21 साल का विद्यार्थी, 40 वर्ष तक का विद्यार्थी इसमें आवेदन कर सकता है। अगर आपके पास 21 से 40 तक की आयु सीमा है तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन general S C S T category को वहाँ पे संस्था के जरिए आरक्षण की सुविधा मिलेगी। अब एप्लीकेशन फीस इसमें सबसे बड़ी बात है, क्योंकि कई विद्यार्थी आवेदन शुल्क को आमंत्रित प्रोसेसिंग शुल्क भी कहते हैं। आवेदन करने के लिए एस सी एस टी मूल निवासी विद्यार्थी हैं जिनके लिए यहाँ पे आठ सौ छब्बीस रुपये देना होगा, जबकि अन्य विद्यार्थी मान लीजिए आप राजस्थान के लगा रहे हैं तो ग्यारह सौ रुपये देना होगा, जबकि आप हरियाणा के हो या फिर मध्य प्रदेश के हो या बिहार के हो तो हरियाणा आपको देना होगा ग्यारह सौ रुपये। यहाँ पे आरक्षण वाले विद्यार्थियों को ही मिलेगा।
अब ये आवेदन भी बिल्कुल ऑनलाइन होगा, वापस नहीं दिया जाएगा, रिटर्नेबल नहीं है, ये थोड़ा भी क्लियर कर लीजिएगा। फॉर्म भर दिया, सैलरी हो गई, सैलरी के बाद आ, इसकी आयु सीमा हो गई। अब होता है सिलेबस। आखिरकार फॉर्म भरने के बाद आपको तैयारी करनी होगी तो किस पर्पज़ से करनी होगी ये भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। सीबीटी ऑनलाइन पेपर होगा, प्रश्न पत्र के आधार पे फोटो कॉपी सॉरी आप फॉर्म भरने की आ, दी, दी जाए तो आपके जो एग्जाम होगी वहाँ पे फोटो सिग्नेचर होना ज़रूरी है। ये सारी चीज़ें आधार कार्ड आईडी प्रूफ ही लेके जानी होगी, तभी आप लोग वहाँ पे देख पाएंगे, नहीं तो एग्जाम में बैठा बैठने नहीं दिया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को क्लियर करनी होगी। सिलेबस की अपन बात करें, एग्जाम पैटर्न्स की बात करें तो एप्लीकेशन असिस्टेंट इंजीनियरिंग की बात की जाए तो इसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन होगा, पहला पेपर अलग होगा, सेकंड पेपर इसमें पचास क्वेश्चन ऑब्जेक्ट टाइप के आएंगे। तो ये था थोड़ा विज्ञापन काफ़ी बड़ा चलने वाला है। सीधा लास्ट वेद पे लेके चलो तो तेईस मई 2022 में आवेदन, चौदह छः दो हज़ार बाईस तक आवेदन की अंतिम तारीख, ये भी क्लियर हो गई होगी। बाकी और डिटेल आप लोग खुद देखिएगा। आज का ये वीडियो है काफ़ी हद तक समझाने की कोशिश की है एक एक पॉइंट। अगर फिर भी आप लोगों को फ्रॉड लगे या फिर भी आप लोगों को डाउट लगे तो प्लीज़ आपसे कहूँगा बिना सोचे समझे यहाँ से जा सकते हैं। और जो नए विद्यार्थी हैं प्लीज़ एक बार लाइक और शेयर बटन ज़रूर दबा दीजिएगा। आज का इतना ही, थैंक यू, जय हिंद।